अगर हम किसी भी स्कूटर की most value for money variant की बात कर लेते हैं तो वो उसका बेस वाला वेरिएंट ही होता है। तो आज के इस वीडियो में हम Honda Activa 125 के बेस वाले मॉडल के साथ कंपैरिजन करने वाले हैं Suzuki Access 125 base वाले मॉडल का। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सत्यम और स्वागत करता हूँ आप लोगों को नए से वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इन दोनों स्कूटर के बीच में क्या प्राइसिंग का गैप आपको देखने को मिल जाता है, क्या फीचर्स का गैप आपको देखने को मिल जाता है। एक एक चीज इन दोनों स्कूटर के बीच में हम कंपेरिजन अच्छे से करने वाले हैं ताकि आपको अच्छे समझ जाए कि आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन कौन सा होने वाला है। साथ में आपके लिए कौन सा बेस्ट ऑप्शन होगा, ये मेरी राय जो है पर्सनल अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। अगर हम किसी भी स्कूटर के बीच में अगर डिफरेंस की बात सोचते हैं तो सबसे पहले हमारे माइंड में आता है कि इनके बीच में जो है प्राइसिंग का डिफरेंस कितना आपको देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Honda Activa 125 के बेस वाले मॉडल की ऑन रोड प्राइसिंग की।
अगर प्राइसिंग की बात करें तो एक लाख दो हज़ार के अप्रॉक्स ये गाड़ी आपको देखने को मिल जाती है।
अब हम बात कर लेते हैं Suzuki Access 125 सबसे बेस वाले मॉडल की ऑन रोड प्राइसिंग की। तो अगर हम इसकी ऑन रोड प्राइसिंग की बात करें, आपको जो है एक लाख एक हज़ार में आपको जो है स्कूटर आपको देखने को मिल जाएगी। अब हम इन दोनों स्कूटर की जो फ्रंट प्रोफाइल में डिफरेंस को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं Honda Activa 125 के बेस वाले मॉडल के फ्रंट प्रोफाइल से।
तो सबसे पहले हम इसके फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। तो फ्रंट में जो आपको यहाँ पे देखेंगे जो वाइजर है वो ब्लैक कलर का आपको देखने को मिल जाता है, साथ में आपका व्हाइट का कॉम्बिनेशन हेडलैम्प का सेटअप है वो आपको डुअल टोन में देखने को मिल जाता है। अगर बात करते हैं इसके हेडलैम्प की तो इसमें लो बीम और हाई बीम दोनों जो है आपको हाइलोजन में देखने को मिल जाता है। हाइलोजन बल्ब में आपको देखने को मिल जाता है क्योंकि ये बेस वेरियंट होने वाला है। अगर हम इसके अगर थोड़ा और नीचे आते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे जो है होंडा का बैजिंग आपको देखने को मिल जाएगा। ये थोड़ा मेटल ग्रे में है जो आपको कलर देखने को मिल जाता है। आप यहाँ देखेंगे एक ब्लैक हो गया, फिर व्हाइट हो गया, फिर metal black metal grey type का कलर हो गया, फिर आपका जो है व्हाइट हो गया। तो टोन काफ़ी अलग अलग कलर के चेंज हुए हैं जो इसकी खूबसूरती की थोड़ा बहुत बढ़ा ही रहे हैं। अगर बात करते हैं इसके टर्न इंडिकेटर की तो आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे आपको हाइलोजन बल्ब में ही दोनों साइड जो है टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। उसके साथ ही चाहे बेस वेरिएंट हो चाहे टॉप वेरिएंट हो, सब में जो है आपको यहाँ पे देखेंगे कि सब में जो है आपको डीआरएल देखने को मिल जाता है। ये जब डीआरएल जलता है दोनों साइड में आप देखेंगे, यहाँ पे देखिए और इधर भी जब ये डीआरएल जलता है तो उस समय जो है इसकी खूबसूरती काफ़ी अच्छी खासी गाड़ी की बढ़ जाती है। यहाँ पे आप देखेंगे जो लाइनिंग लाइनिंग वाला सिस्टम दिख रहा है ये भी रात में तो इसके साथ ही विजिबल हो जाता है, तो देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। और यहाँ पे देखेंगे अब नोज टाइप में जो है आपको क्रोम देखने को मिल जाता है जो इसकी खूबसूरती काफ़ी अच्छा खासा बढ़ा। हम इसकी बात करते हैं मडगार्ड की। पहले जो भी एक्टिवा आते थे वो बिल्कुल मेटल में आते थे क्योंकि इसकी मजबूती जो काफ़ी अच्छी खासी होती थी। यहाँ देखिए इसकी मजबूती है पहले की तरह बिल्कुल बरकरार कर दिया है क्योंकि बीच में जो भी एक्टिवा आती थी उसमें जो है प्लास्टिक का यूज किया जाता था, लेकिन अभी जो है पूरा अपना कमबैक किया है और ये मजबूती के लिए ही जानी जाती है। तो यहाँ पे आपको मेटल का ये मडगार्ड देखने को मिल जाता है। नब्बे नब्बे बारह इंच का इसमें आपको ट्यूबलेस टायर आपको फ्रंट में देखने को मिल जाता है। सी एट का जो है आपको टायर देखने को मिल जाता है। अगर बात करते हैं हम इसकी सस्पेंशन की तो आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। ये जो है बेस वेरियंट होने वाला है, जो व्हील है वो ड्रम व्हील वाला वो सिस्टम देने वाला है। तो कोई भी आपको यहाँ पे डिस्क ब्रेक देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे जो है आपको जो है ड्रम ब्रेक देखने को।
अब हम बात कर लेते हैं Suzuki Access 125 सबसे बेस वाले मॉडल के जो है फ्रंट प्रोफाइल की।
अगर हम इसके फ्रंट में आते हैं तो सबसे पहले आपको हेडलैम्प सेटअप दिखेगा और इसका हेडलैम्प सेटअप बहुत ज़्यादा प्यारा आपको हेडलैम्प सेटअप देखने को मिल जाएगा। हेडलैम्प के चारों तरफ आप देखेंगे क्रोम की फिनिशिंग देखने को मिल जाएगी और जो कि काफ़ी प्रीमियम आपको देखने को मिलता है। चाहे हम इसकी बेस वाली वेरिएंट की बात करें या फिर टॉप वाले वेरिएंट की बात करें, सब में जो आपको ऐसे ही देखने को मिल जाएगा। अगर हम इसकी हेडलैम्प सेटअप की डिजाइनिंग की बात कर लेते हैं, बीच में जो है आपको स्प्लिट टाइप की डिजाइनिंग देखने को मिल जाती है। ऊपर जो लो बीम का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, नीचे जो हाई बीम का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। और ये चाहे बेस वेरिएंट या टॉप वेरिएंट, सब में जो है एलईडी का ही सेटअप आपको देखने को मिलता है। एक चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा इसका प्लस पॉइंट लगा है, चाहे हम इसकी बेस वाली वेरिएंट लें या फिर हम इसकी टॉप वाली वेरिएंट लें, सब में आप देखेंगे हेडलैम्प सेटअप आपको ऐसा ही देखने को मिल जाएगा। नीचे जो आपको सुजुकी का लोगो देखने को मिल जाएगा और इसका जो बीच वाला फेंडर है ये आप देखेंगे आपको फाइबर में देखने को मिलता है। ये मुझे थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड वाली चीज़ लगी। साइड और फेंडर की बात कर लेते हैं तो वो आपको मेटल बॉडी में देखने को मिल जाता है। अगर हम इसकी टर्न इंडिकेटर की बात कर लेते हैं तो ये आपको हाइलोजन बल्ब में ही देखने को मिल जाएगा। अगर हम इसमें टॉप वेरिएंट लेते हैं तो जो यहाँ पे आपको हाइलोजन बल्ब दिख रहा है, यहाँ पे जो पायलट लैंप है आपको यहाँ पे एलईडी में देखने को मिल जाएगा। लेकिन ये जो बेस वाला वेरिएंट है इसीलिए इसमें आप देखेंगे हाइलोजन बल्ब का यूज किया गया है। अगर इसकी हम मडगार्ड की बात कर लेते हैं तो फ्रंट वाला जो मडगार्ड है आपको मेटल बॉडी में देखने को मिल जाएगी और इसकी वाइडनेस है काफ़ी अच्छा खासा आपको देखने को मिलता है। और सब फ्रंट में ही आपको जो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाता है जिसकी लेंथ काफ़ी अच्छी खासी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पीछे जो आप देखेंगे यहाँ पे जो फाइबर का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। अगर हम देख लेते हैं इसकी रिम की तो आपको देखेंगे एलॉय व्हील का इसमें कोई डिजाइन आपको देखने को नहीं मिलता है, जो नॉर्मल रिम होता है वही देखने को मिल जाता है। अगर टायर प्रोफाइल की बात कर लेते हैं तो नब्बे नब्बे बारह इंच का जो फ्रंट में आपको टायर प्रोफाइल देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी बात है कि बारह इंच का जो ट्यूबलेस टायर होता है वो काफ़ी अच्छा खासा होता ही होता है। लेकिन आप देखेंगे अगर रिम की डिजाइनिंग की बात कर लेते हैं तो कहीं से आपको ये नहीं लगेगा कि ये काफ़ी पुराना सा ओल्ड मॉडल वाला आपको स्कूटर देखने को मिलेगा। नॉर्मल जो स्कूटर होता है उसी तरीके का दिखेगा और काफ़ी प्यारा भी आपको देखने को मिलेगा। अगर हम फ्रंट में इसकी ब्रेकिंग सिस्टम की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको कॉम्बी ब्रेकिंग का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, कोई भी डिस्क ब्रेक का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता है। अब हम इन दोनों स्कूटर के बीच साइड प्रोफाइल के डिफरेंस को समझ लेते हैं। इसमें क्या आपको इंजन में डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्या टैंक कैपेसिटी में डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्या इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में डिफरेंस देखने को मिल जाता है। वीडियो में हम सारा कुछ बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं होंडा एक्टिवा 125 के बेस वाले मॉडल के साइड प्रोफाइल से।
में जो है आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक्टिवा की बैजिंग, एक्टिवा 125 सीसी की बैजिंग देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो आपको फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है। हम इसकी डायमेंशन की बात कर लेते हैं तो इसकी लेंथ की बात करते हैं तो अठारह सौ पचास एम एम की इसकी लेंथ हो जाती है। विड्थ की बात करते हैं तो सात सौ सात एम एम की इसकी विड्थ हो जाती है। अगर हाइट की बात करते हैं तो ग्यारह सौ सत्तर एम एम की इसकी हाइट हो जाती है। अगर हम इसकी व्हील बेस की बात कर लेते हैं तो व्हील बेस जो इसको होना है बारह सौ साठ एम एम की इसकी व्हील बेस हो जाती है। अब ग्राउंड क्लियरेंस इसमें अब, अब काफ़ी अच्छा खासा आता ही है तो एक सौ बासठ एम एम की इसकी ग्राउंड क्लियरेंस हो जाती है। अगर अगर हम इसकी सीट हाइट की बात कर लेते हैं तो सात सौ बारह एम एम की इसकी जो है हाइट हो जाती है। चाहे आप टॉप वेरिएंट लें या फिर बेस वेरिएंट लें, जो डायमेंशंस होते हैं उस गाड़ी में कोई इसमें चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर यहाँ पर फिर हम आ जाते हैं इसके फ्रंट में, यहाँ पे फ्रंट में आपको यहाँ पे देखेंगे आपको हैंडल बार की अगर बात कर लेते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे लो बीम और हाई बीम का सिस्टम देखने को मिल जाता है। यहाँ पे जो है इंडिकेटर का सिस्टम देखने को मिल जाता है। यहाँ पे हॉर्न का जो भी चीज़ें देखने को मिल जाता है। यहाँ पे इंजन ऑन और स्टॉप का सिस्टम देखने को मिल जाता है। पहले सेल्फ का सिस्टम आता था जो कि ऊपर दे दिया गया है। कंसोल की बात करते हैं तो कंसोल में आपको मोनोमीटर देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पे किलोमीटर का सिस्टम देखने को मिल जाएगा। ये इकोनॉमी वाला सिस्टम देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो है फ्यूल लेड आपको देखने को मिल जाएगा। फ्यूल का जो है इंडिकेटर यहाँ पे देखने को मिल जाता है।
तो पीछे अगर हम टायर प्रोफाइल की बात करते हैं तो सी का टायर पीछे भी देखने को मिल जाता है, लेकिन जो इसमें टायर प्रोफाइल है ये आपको 10 इंच का टायर देखने को मिल जाता है। आगे जो है आपको 12 इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलता है और पीछे जो है आपको 10 इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है, जो कि ड्रम ब्रेक के साथ ही आपको देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे आपको साइलेंसर देखने को मिल जाएगा। अगर पीछे की प्रोफाइल की बात करते हैं तो पीछे जो आपको कुछ ऐसा प्रोफाइल देखने को मिल जाता है। अगर हम इसकी टैंक कैपेसिटी की बात करते हैं तो 5.3 लीटर की इसकी टैंक मिल जाती है। अगर इसकी एवरेज की बात करते हैं तो कंपनी क्लेम करती है जो है पचपन का पचपन का जो है इसका एवरेज जो कंपनी क्लेम करती है। अगर हम इसकी पावर फिगर की बात करते हैं तो 125 सीसी की ये गाड़ी हो जाने वाली है। अगर पावर की बात करते हैं तो 6.1 bhp के इसमें पावर जनरेट होता है पैंसठ सौ आरपीएम पे और 10.3 एनएम का टॉर्क जनरेट करती है 5000 आरपीएम पे। तो ये था कुछ इसका पावर फिगर। तो पावर में भी ये कहीं कुछ कम होने वाली नहीं है। एक चीज़ आप देखेंगे इसमें जो है सेल्फ के साथ साथ आपको किक का भी सिस्टम देखने को मिल जाता है। ये जो वेरिएंट है अपना बेस वेरिएंट होने वाला है, तो की जो आपको रिमोट की देखने को नहीं मिलेगा। इसमें जो है सिंपल सा जो है पहले एक्टिवा का की आता था वैसे ही की देखने को मिल जाता है। अगर हम आपको इसमें ऐसे लगाएंगे, इसको अगर ऑन करते हैं, यहाँ पे अभी इसमें बैटरी वगैरह नहीं लगा हुआ है। बाकी मैं आपको यहाँ पे सीट खोल के दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे फ्यूल कैप भी जो होता है ये जो गाड़ियों में होता है बहुत जगह अंदर होता है, लेकिन इसमें जो है एक्टिवा में इसको बाहर दिया गया तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली। यहीं से जो अपना आप फ्यूल कैप बढ़िया से खोल सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोग यहाँ पे सीट खोल के दिखा देता हूँ। पहले यहाँ पे ऐसे देखेंगे तो अपना सीट जो है खुल चुका है। आपको यहाँ पे देखेंगे 18 लीटर का आपको जो है बढ़िया सा स्पेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो अपना बढ़िया हेलमेट वगैरह बड़ा सा भी हेलमेट आप इसमें आराम से रख सकते हैं, कोई दिक्कत होने वाली बात नहीं है।
अब हम बात कर लेते हैं Suzuki Access 125 के सबसे बेस्ट वाले मॉडल के जो है साइड प्रोफाइल की। अगर हम इसकी डैशबोर्ड पे आते हैं तो कुछ इस तरीके का आपको प्यारा सा डैशबोर्ड देखने को मिल जाता है। अगर इसकी साइड मिरर की बात कर लेते हैं तो आप देखेंगे बेस बेस वाले वेरिएंट में भी आपको साइड मिरर देखने को मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे देखेंगे टॉप वाले वेरिएंट में आपको क्रोम फिनिशिंग वाला जो है साइड मिरर देखने को मिल जाता है। सबसे प्यारा जो मुझे इसका क्या लगा, सबसे प्यारा मैं इसको इसका जो है कंसोल लगा है। कंसोल के बारे में हम अभी आगे और बात करेंगे क्या क्या चीज़ें मिल जाती है। फिलहाल इधर आप देखेंगे लो बीम हाई बीम का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, टर्न इंडिकेटर और नीचे जो हॉर्न का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। अगर हम इस साइड आते हैं तो सारा चीज़ प्रीमियम देखने को मिलता है। इस साइड जो देखेंगे आपको सेल्फ का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। ये जो एक सौ पच्चीस सीसी में होने वाली है तो काफ़ी अच्छा खासा आपको देखने को मिल जाता है। अब हम आते हैं इसके कंसोल की बात कर लेते हैं तो इसमें आप ऊपर देखेंगे इस आपको एम्बियंट लाइट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। मुझे नहीं लगता है आज के टाइम में किसी भी बेस वाले वेरिएंट में इतना प्रीमियम सा आपको जो है डिजिटल कंसोल आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देखेंगे छोटा सा जो आपको डिजिटल मीटर भी देखने को मिल जाएगा। इसमें जो है ट्रिप का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप सेट कर सकते हैं सारा कुछ। उसके साथ ही आप देखेंगे ऊपर जो स्पीड का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। फिलहाल आप देखेंगे इसमें जो है ट्रिप का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। फ्यूल एम्प्टी का भी ऑप्शन इसमें दिखा रहा है। बाकी ट्रिप ए ट्रिप बी इस तरीके का देखने को मिल जाता है। ओडोमीटर देखने को मिल जाता है और साथ में जो है टाइमिंग का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब सुजुकी ने इस अपने कंसोल पे काफ़ी अच्छा खासा काम किया है। ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा खासा लगा है, तो मैं सोचा हूँ आप लोगों को जरूर इस स्कूटर के बारे में बताऊंगा, क्योंकि ये जो बेस वाला वेरिएंट है काफ़ी प्रीमियम आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देखेंगे हैंगिंग हुक का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। यहीं पर अगर टॉप मॉडल जाते हैं तो यहाँ पर देखेंगे यूएसबी पोर्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, लेकिन फिलहाल इसमें नहीं मिलेगा। ग्लव बॉक्स का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। फिलहाल जो है अगर हम यहाँ पे देखेंगे जो नॉर्मल सा की होता है वही की आपको देखने को मिल जाता है। कोई जो है आपको एक्टिवा टाइप की जो है आपको स्मार्ट की का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता। नॉर्मल जो की होता है वही आपको देखने को मिल जाता है। तो आज के टाइम में हर स्कूटर में ऐसे ही देखने को मिलता है, बेस वेरिएंट में कोई बड़ी बात नहीं है। अगर हम बात कर लेते हैं इसकी बूट स्पेस की, तो बूट स्पेस की ओपनिंग जो है सामने से ही है। अगर स्पेस की बात कर लेते हैं तो आपको ये जो चौबीस लीटर का जो है बूट स्पेस देखने को मिल जाएगा और काफ़ी अच्छा खासा जो है बूट स्पेस है। एक बड़ा सा हेलमेट आप आराम से इसमें रख सकते हैं, उसके बाद भी थोड़ा बहुत आराम से जगह बचेगा, उसमें जो सामान अपना आराम से रख सकते हैं। तो एक चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि वहीं से अपना जो बूट स्पेस आराम से खोल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर फ्रंट में हम इसकी लेग स्पेस की बात कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छा खासा आप देखें यहाँ पे लेग स्पेस देखने को मिल जाता है। पैर रखने के बाद कोई जो बड़ी हाइट के भी लोग होंगे या फिर छोटे हाइट के होंगे उनको दिक्कत नहीं होने वाली है, जो बड़े हाइट के होने वाले उनको भी यहाँ पे दिक्कत होने वाली नहीं है। काफ़ी अच्छा खासा आपको स्पेस देखने को मिल जाएगा। ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। और हम बात कर लेते हैं इसमें बीच में स्पेस में, तो आप आराम से बड़ा वाला सिलेंडर रख सकते हैं। अगर हम इसके पीछे आते हैं तो आप देखेंगे access 125 का यहाँ पे बैजिंग देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे जो बॉडी देख रहे हैं ये आपको फाइबर में ही देखने को मिलेगा। ये चीज़ मुझे काफ़ी बेकार लगा है क्योंकि ये इतनी बढ़िया स्कूटर है तो यहाँ पे मेटल बॉडी होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे कुछ इस तरीके का फुट रेस्ट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। और पीछे वाला जो फुट रेस्ट है उसकी जो अगर मजबूती की बात कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छा खासा मजबूती आपको देखने को मिल जाएगा। ग्रैब हैंडल की बात कर लेते हैं तो आप देखेंगे ग्रे कलर का ही आपको ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी बड़ा है, काफ़ी ह्यूज है। इससे हमको स्कूटर खड़ा करने में कोई दिक्कत नहीं होती है, तो जितना बड़ा ग्रैब हैंडल रहेगा उतनी ही बढ़िया बात होती है। ये जो स्कूटर है ई ट्वेंटी पेट्रोल को सपोर्ट करने वाला है, यानी ट्वेंटी परसेंट एथनॉल और एट्टी परसेंट पेट्रोल का जो मिक्स है इसमें सपोर्ट करने वाला है। अगर हम यहीं पे इसकी टैंक कैपेसिटी की बात कर लेते हैं तो लगभग पाँच लीटर का जो है आपको यहाँ पर टैंक कैपेसिटी आपको देखने को मिल जाता है। फिलहाल मैं आपको ओपन करके इसमें दिखा देता हूँ किस तरीके के इसमें फ्यूल जो है फिलअप कराया जाएगा। बहुत ही आसान है इसको खोलना, आराम से खोल के यहाँ पे जो है फिलअप करा सकते हैं। आपके लिए जो है थोड़ा सा बहुत ये है कि आपको पीछे उतरना पड़ेगा, लेकिन यहाँ आप देखेंगे पीछे उतरना भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आराम से यहाँ पे जो अपना टैंक को फिलअप करा सकते हैं। पाँच लीटर का आपको टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाएगा। यहीं पर हम स्कूटर की माइलेज की बात कर लेते हैं तो लगभग कंपनी क्लेम करती है फिफ्टी के अप्रॉक्स ये माइलेज देने वाली है। फिलहाल एक सौ पच्चीस सीसी का स्कूटर है तो फिफ्टी फोर्टी फाइव मेरे हिसाब से फोर्टी फाइव के अप्रॉक्स ये माइलेज देने वाली है। अगर फोर्टी फाइव के अप्रॉक्स भी अगर ये माइलेज देती है तो काफ़ी अच्छी खासी बात है, काफ़ी बड़ा इंजन आपको देखने को मिल जाता है। यहीं पर अगर इसकी बैकलैम्प सेटअप की बात कर लेते हैं तो पीछे जो आपको हैलोजन बल्ब में ही बैकलैम्प सेटअप देखने को मिल जाता है। और ये सारी जो बगल में आप चीज़ें देख रहे हैं, ये आप जो एक एसेसरीज का पार्ट है, ये कोई उसकी पार्ट नहीं है। अगर आप बात कर लेंगे यहाँ पे हैलोजन बल्ब में टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। पीछे आते हैं तो कुछ इस तरीके का मडगार्ड देखने को मिल जाता है ब्लैक कलर का। अगर हम इसके साइड प्रोफाइल की बात कर लेते हैं तो आप देखेंगे Suzuki Access 125 का इस तरीके का बैजिंग आपको देखने को मिल जाएगा। अगर हम इसकी साइलेंसर की बात कर लेते हैं तो बाकी स्कूटर से काफ़ी अलग आपको देखने को मिलता है, काफ़ी लंबा देखने को मिलता है। यही रीजन है कि इसका जो आवाज़ भी काफ़ी प्रीमियम आपको देखने यहाँ पर आप देखेंगे एक सौ पच्चीस सीसी का ये वाला इंजन है तो एक सौ पच्चीस सीसी के इंजन के साथ आप देखेंगे आपके यहाँ पे जो है किक का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। एक अगर हम बात कर लेते हैं पीछे वाले टायर प्रोफाइल की तो ये आपको दस इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। फिलहाल हम इसकी प्रोफाइल को आपको दिखा दें, नब्बे सौ दस इंच का जो इसमें आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। अगर इसकी वाइडनेस की बात कर लेते हैं नब्बे एम एम का ही वाइडनेस आपको देखने को मिल जाता है। स्टेप एडजस्टेबल वाला आपको सस्पेंशन पीछे देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी बात है। लेकिन जो पीछे वाला टायर प्रोफाइल है वो आपको दस इंच का ही देखने को मिलता है। मुझे जो उम्मीद थी कम से कम बारह इंच का ट्यूबलेस टायर इसमें आपको देखना चाहिए, क्योंकि जो स्कूटर है काफ़ी बड़ा और काफ़ी बल्कि स्कूटर है, तो इस हिसाब से देना चाहिए था। यहाँ पर आप देखेंगे जो आपको इस तरीके का किक का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। Activa one twenty five H smart में आप देखेंगे कोई भी किक का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता है, तो ये चीज़ यहाँ पे बढ़िया आपको देखने को मिल जाता है।
इंजन के कवर पे भी आपको सुजुकी का लोगो देखने को मिल जाता है। अब हम बात कर लेते हैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की। तो अगर पावर की बात कर लेते हैं तो 8.6 bhp की पावर जनरेट करता है सड़सठ सौ पचास आरपीएम पे। टॉर्क की बात कर लेते हैं तो टेन एनएम का टॉर्क जनरेट करता है पचपन सौ आरपीएम पे। अगर हम इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करते हैं तो एक सौ साठ एमएम का यहाँ पर अच्छा खासा आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। फिलहाल अगर हम इसकी सीट हाइट की भी बात कर लेते हैं तो सात सौ तिहत्तर एमएम का जो आपको सीट हाइट देखने को मिल जाती है, सात सौ तिहत्तर एमएम का सीट हाइट उसके अकॉर्डिंग कोई भी स्कूटर चला सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहीं पर अगर व्हील बेस की बात कर लेते हैं अठारह सौ सत्तर एमएम का जो है आपको व्हील बेस देखने को मिल जाता है। यहीं पर हम स्कूटर की अगर हम बात कर लेते हैं ये स्कूटर कितने के में देखने को मिल जाती है तो एक सौ तीन के में जो है आपको ये स्कूटर देखने को मिल जाती है। तो एक सौ तीन के के हिसाब से ये स्कूटर थोड़ा सी भारी होने वाली है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई भी उठा सकता है क्योंकि इसकी जो हाइट है वो काफ़ी कम है। तो इस हिसाब से लड़कियाँ भी चाहें तो इस स्कूटर को आराम से चला सकती है। फाइनली हम आ जाते हैं कंक्लूजन पे कि हमारे लिए इन दोनों स्कूटर में से सबसे बेस्ट ऑप्शन कौन सा हो जाता है। सबसे पहले मैं इन दोनों स्कूटर के प्लस पॉइंट आपको गिना देता हूँ। अगर हम बात करते हैं Suzuki Access 125 पे तो आप देखेंगे ये Base Model है। Base Model होने के साथ साथ इसमें आप देखेंगे जो फ्रंट की जो हेडलैम्प सेटअप है वो आपको फुली एलईडी में ही देखने को मिल जाएगी। अगर यहीं पर हम इसकी डिजिटल कंसोल की बात कर लेते हैं तो वो भी आपको देखेंगे उसमें जो है आपको एम्बियंट लाइट का जो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है और उसमें छोटा सा है ट्रिप का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। ये जो है बेस वेरिएंट होने के साथ जो इस ये जो चीज़ें हैं काफ़ी प्लस वाली पॉइंटें हो जाती है, मतलब काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है कि उसमें आप देखेंगे ट्रिप भी आप सेट कर सकते हैं, आपको उसमें टाइमिंग भी देख सकते हैं, उसके साथ आप देखेंगे उसमें जो लाइट का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। वहीं पर हम activa की अगर बात कर लेते हैं तो activa में जो फ्रंट में जो आप देखेंगे कोई भी एलईडी का सेटअप देखने को नहीं मिलता, लेकिन सबसे जो प्लस पॉइंट activa का क्या है वो ये है कि इसमें जो आप देखेंगे मेटल बॉडी आपको देखने को मिल जाता है। अगर हम activa की बात कर लेते हैं तो पूरी जो गाड़ी है नाइन्टी फाइव परसेंट से ऊपर जो आपको मेटल बॉडी में आपको देखने को मिल जाती है। वहीं हम Suzuki Access 125 की बात कर लेते हैं तो उसमें आपको फाइबर का ज़्यादा से ज़्यादा यूज किया गया है। तो ये जो चीज़ है एक प्लस पॉइंट आपको activa में देखने को मिल जाएगा। अगर किसी को जो है बल्कि नेचर का स्कूटर चाहिए तो वो Suzuki Access 125 पे जा सकता है, लेकिन अगर किसी को जो है बल्कि स्कूटर से मतलब नहीं है, अपनी बॉडी से अच्छी है, मतलब उसकी बॉडी अच्छी चाहिए, मेटल बॉडी चाहिए, तो वो जो है activa 125 पे जा सकता है। यहीं पर अगर हम मेंटेनेंस कॉस्ट की बात कर लेते हैं तो Suzuki Access 125 जो है ज़्यादा मेंटेनेंस कॉस्ट इसमें आपको देखने को मिलता है। वहीं अगर activa की बात कर लेते हैं तो उसका जो है मेंटेनेंस कॉस्ट कम आपको देखने को मिल जाता है। अगर हम इंजन की बात कर लेते हैं तो activa जैसा रिलायबल इंजन आज तक आपको पूरे इंडिया में कहीं नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन फिलहाल अगर हम बात कर लेते हैं दोनों स्कूटर में सबसे बेस्ट ऑप्शन कौन सा हो जाता है, तो मैंने एक ही चीज़ आप लोगों को समझा दी है। अगर आपको मेंटेनेंस कॉस्ट कम चाहिए और आपको मेटल बॉडी चाहिए तो आप जा सकते हैं activa 125 पे जा सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा बल्कि नेचर का स्कूटर चाहिए तो आप जा सकते हैं Suzuki Access 125 पे जा सकते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करते जाइएगा। अगर आपको किसी और स्कूटर के बीच में डिफरेंस जानना है या फिर किसी और स्कूटर के बारे में भी जानना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।